क्या आप जानते हैं कि एक root bound sapling यानी कि एक रूट बाउंड जो आपकी पौध है वो फल की भी हो सकती है, फूल की भी हो सकती है, vegetable प्लांट की भी हो सकती है। तो एक रूट बाउंड पौध आपकी जो आने वाले टाइम में जो उसकी लाइफ है उस प्लांट को मीडियोकर बना देती है, यानी कि उससे आप ज़्यादा उम्मीद नहीं कर सकते कि वो ज़्यादा फल देगा, फूल देगा, vegetable देगा। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि इस समस्या से आप कैसे निदान पा सकते हैं और एक बहुत ही आसान आपको मैं सॉल्यूशन दूंगा जो आप आसानी से कर सकते हैं। इससे आपकी जो पौध है वो रूट बाउंड नहीं होगी और आप उम्मीद कर सकते हैं कि आपका जो प्लांट होगा वो काफ़ी हेल्दी होगा। नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं Gautam addy wheatgrass से और मैं आप सबका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Shashi and Gautam kitchen gardeners पर। आज एक फरवरी है। एक फरवरी 1967 में मेरा दिल्ली में जन्म हुआ था, तो आज मेरा बर्थडे है और आज मैं आपको रिटर्न गिफ्ट दे रहा हूं इस वीडियो के रूप में एक जानकारी के साथ में। अब आप सोचेंगे आप मुझे क्या गिफ्ट देंगे, आपका गिफ्ट ये रहेगा, इस वीडियो को आपको लाइक करना है, इस वीडियो को आपने शेयर करना है और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है। इस वीडियो में आगे बढ़ते हुए मैं आपको दो पौधे दिखा रहा हूँ जो आपको एक्सप्लेन करेंगे कि रूट बाउंड क्या होता है और आप इसको कैसे बच सकते हैं। आप सामने दो पौधे देख रहे हैं, एक आपका जो नॉर्मल सीडलिंग ट्रे होती है जिसमें आप बीज बो के आप सीड बढ़ा के प्लांट बनाते हैं, पौध बनाते हैं, वो है। दूसरा वाला आप जो देख रहे हैं वो एक छोटा सा एक netpot है, वो गमला नहीं है, आपको गमले की शेप लग रही होगी बट वो गमला नहीं है। हाइड्रोपोनिक में जो आप जालीदार netpot यूज़ करते हैं उसमें वो सेकंड प्लांट उगाया हुआ है। दोनों की आप अगर प्लांट की हेल्थ देखेंगे तो netpot के अंदर में जो प्लांट है आपको थोड़ा हेल्दी लग रहा होगा, उसकी लीफ वगैरह जो है आपकी ज़्यादा लाइवली है, ज़्यादा चमकदार है अगर आप कंपेयर करें उससे जो प्लांट आपका सीडलिंग ट्री में लगा हुआ है। ये जो दोनों पौध आप देख रहे हैं, एक पॉपुलर वैरायटी arka rakshak उसकी है। सीडलिंग ट्रे की जो पौध है वो रूट बाउंड है जैसे आप आगे देखेंगे, और ये जो netpot में हमने जो पौध लगाई थी वो आपकी रूट बाउंड नहीं हुई है। इसके पीछे जो चीज़ काम कर रही है उसको कहते हैं रूट्स की air pruning. Air pruning का मतलब ये हुआ जब आपकी रूट्स जब डेवलप होने चालू होती हैं तो वो नीचे की तरफ बढ़ती हैं और जब वो एयर के कांटेक्ट में आती हैं तो वो ऑटोमेटिकली वो बढ़ना बंद हो जाती है, उसको कहते हैं air pruning. जैसे आप साइड में भी होल देख रहे हैं तो जो रूट्स आपकी साइड में निकलेंगी, जब सिंगल रूट आपके नीचे की तरफ जाएगी उसका बढ़ना बंद हो जाएगा तो वो रूट्स में ब्रांच आउट होती हैं, उसमें से ब्रांचेज निकलनी चालू होती हैं। तो जब आपकी ब्रांच आउट रूट होंगी वो भी जब साइड में पहुंचती है तो वो भी उनका ग्रोथ रुक जाती है। तो इस तरह से आपके चारों तरफ जो रूट है, जो रूट बॉल है, उसमें चारों तरफ रूट्स आपकी फैल जाती हैं। आइए मैं इसको थोड़ा बाहर निकाल के दिखाता हूँ जिससे आपको थोड़ा और ठीक तरीके से समझ आएगा। मैं कोशिश करूँगा इसकी जो रूट्स थोड़ी सी बाहर आप देख रहे हैं मिट्टी चिपकने की वजह से उसको वहाँ पे भी रूट्स आ गई हैं, वो टूटे ना, बगैर तोड़े मैं इसको निकालने की कोशिश करता हूँ। netpot में ग्रो करने का एक और फ़ायदा मैं यहाँ पे ये देख रहा हूँ कि जब आप इसको सिंगल प्लांट होता है तो उसको किसी चीज़ उसके कोने को आप ठोक के आराम से निकाल सकते हैं। अगर सीडलिंग ट्रे में एक साथ दस प्लांट होते हैं तो उसको उल्टा करके किसी चीज़ में ठोक के उसको निकालना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो ये भी एक एडवांटेज है यहाँ पे। ये ढीला हो गया, अब इसको मैं इसकी जो रूट्स हैं उसको सीधा करने की कोशिश करता हूँ, उसके बाद मैं प्लांट को मैं खींचूंगा। मैं हमेशा ये आपको एडवाइस देता हूँ कि आप जो सॉइल मिक्स बनाए सीडलिंग के लिए वो लूज़ होना चाहिए। अगर आपका लाइट वेट सॉइल मिक्स होगा सीडलिंग के लिए तो जैसे ही देखिए कितनी आसानी से जो रूट्स बाहर निकल गई उसी तरह से आपका भी प्लांट पौध जो है बाहर निकल जाएगी, उसकी रूट्स वगैरह डैमेज नहीं होगी।
अब आप अच्छी तरह से देख पा रहे होंगे जो मैं बात आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। इसकी रूट्स अगर आप देखें तो बिल्कुल सीधी सीधी हैं, ना कि जो इसका मिट्टी का गोला है उसके चारों तरफ लिपटी हुई हैं। तो यही फ़ायदा है Air Pruning का। और ये जो Air Pruning आपकी पॉसिबल हुई है वो जो netpot के अंदर जो होल हैं नीचे की तरफ और साइड की तरफ, उससे जो हवा का कॉन्टैक्ट में जब रूट आई है तो उनकी प्रूनिंग हुई है और ये रूट सारी आपकी सीधी हुई है, ना कि रूट बाउंड होकर चारों तरफ गोल गोल घूम गई हैं। इस पौध को जब आप गमले में या grow bag में या ज़मीन में लगाएंगे तो इसकी रूट्स जो है चारों तरफ फैलेंगी और जब चारों तरफ फैलेंगी तो उनको अच्छी तरह से न्यूट्रिशन, पानी, ऑक्सीजन वगैरह मिलेगी, तो आपका प्लांट जो है हेल्दी होगा और आपके जो फ्लावर, फ्रूट या vegetable जिस चीज़ का भी प्लांट है वो ज़्यादा से ज़्यादा आपको मिलेगा। आइए अब देखते हैं arkarakshak की जो पौध हमने सीडलिंग ट्रे में लगाई थी उसका क्या हाल है। ये दोनों पौध आपका एक ही टाइम लगाई थी, कुछ हमने सीडलिंग ट्रे में लगाए थे, कुछ आपके जो है हमने netpot में लगाए थे। इसमें आप देख रहे हैं जो रूट्स हैं काफ़ी ज़्यादा घनी हुई हैं, काफ़ी ज़्यादा रूट्स आपको दिख रही होंगी और बहुत से लोग इसको समझने में गलती भी कर लेंगे कि इतने सारे रूट हैं तो काफ़ी अच्छी ये रूट ग्रोथ हुई है। लेकिन इसमें अगर आप इसको समझें अगर ठीक से तो ये जो रूट्स आपके चारों तरफ गुथी हुई है, इससे क्या होता है आपका जो अंदर की मिट्टी है वो कंपैक्ट हो जाती है, बंध जाती है, उसके अंदर में किसी प्रकार से पानी जाना या न्यूट्रिशन जाना बंद हो जाता है। और जो रूट्स भी चूँकि चारों तरफ इसके गोल गोल घूम चुकी है तो जब इस इसको आप ट्रांसप्लांट करते हैं तो वो रूट्स चारों तरफ फैलते नहीं है। तो गमले में भी जब आप न्यूट्रिशन डालते हैं वो एक जगह तो इकट्ठा नहीं होता, तो उसका जो रूट्स है वो चारों तरफ फैल के उसको तकलीफ होती है जाके उस न्यूट्रिशन को लेने के लिए। तो इससे जो आपका प्लांट है वो मीडियोकर टाइप होता है, उसमें ज़्यादा फल फूल या fruits या वेजिटेबल्स नहीं आते हैं। आप दोनों प्लांट को ध्यान से देखिए, जो आपके लेफ्ट में है उसमें पत्ते वगैरह कम है और जो राइट में है जो netpot वाला प्लांट है उसमें पत्ते भी अच्छे हैं, उसके टेक्सचर, उसमें जो ग्रीनरी आपको जो है वो ज़्यादा अच्छी दिख रही है। इसका मतलब उसमें न्यूट्रिशन लेने की कैपेसिटी जो दूसरा पहला वाला प्लांट है जो सीडलिंग ट्रे में लगा था उससे काफ़ी अच्छी है। तो ये तो आज का वीडियो। आज के वीडियो में आपने देखा कैसे रूट बाउंड आपके प्लांट को इफेक्ट कर सकता है और रूट बाउंड को बड़े आसान तरीके से, आपके पास netpot नहीं है तो कोई भी आपका जो आप यूज़ करते हैं सीडलिंग के लिए कोई कप यूज़ कर सकते हैं जिसमें होल बना सकते हैं गर्म चीज़ से, उससे में भी ये इफेक्ट आना चाहिए, आप उसको ट्राई कर सकते हैं। अगर चाहें तो netpot मेरी वेबसाइट पर उपलब्ध है, वहाँ से मंगा सकते हैं। पौधों में अच्छी रूट्स हैं उसके लिए जो एक बहुत बढ़िया प्रोडक्ट है मेरे पास माइक्रो न्यूट्रिएंट प्लस, वो भी आप मंगवा सकते हैं। अगर आप सीडलिंग बनाने के लिए सॉइल मिक्स बनाते हैं तो उसमें अगर आप डालेंगे तो आपके उसमें रूट्स काफ़ी अच्छे आएंगे। तो आज का ये वीडियो इतना ही, जल्दी मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ में, नई जानकारी के साथ में। तब तक मेरा Shashi का आप सबको नमस्कार।